हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आपकी गाड़ी का चालान आपको लग रहा है कि कट गया है और इसी के साथ में या फिर नहीं कटा है और आप चेक करना चाहते हैं फिर कट गया है तो उसे आप किस तरीके से देख पाएंगे। इसी के साथ में हम ये भी जानेंगे, अगर आप एक गाड़ी चलाते हैं टू व्हीलर तो आपको यहाँ पर कौन-कौन सी जगह कितने कितने रुपए का यहाँ पर फ़ाइन भरना पड़ सकता है। तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर जान लेते हैं 2024 में जो कि बदलाव किए गए हैं गाड़ी के नियम को लेकर, यानी कि यातायात को लेकर, ठीक है। तो आखिर अगर आप क्या-क्या यहाँ पर नहीं करते हैं और किसी भी चीज़ का उल्लंघन करते हैं तो आपको यहाँ पर कितने रुपए तक का आपको यहाँ पर फ़ाइन भरना पड़ सकता है, वो चलिए हम जान लेते हैं। आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो कि 2024 के लेटेस्ट में जो अपडेट वगैरह हुए हैं वो यहाँ पर हैं। जैसे कि बिना हेलमेट अगर आप गाड़ी चला रहे हैं तो आपको यहाँ पर पाँच सौ रुपये का यहाँ पर कम में कम और अधिक में अधिक पहली बार आपको पंद्रह सौ रुपये का यहाँ पर आपको जो कि यहाँ पर इनका जो चालान है वो भरना पड़ सकता है। इसी के साथ में अगर आप दूसरी बार पकड़े जाते हैं दो हज़ार रुपये तक का आपको यहाँ पर भरना पड़ सकता है। इसी के साथ में ओवर स्पीड अगर आप गाड़ी चलाते हैं तो सौ से आपको दो हज़ार रुपये तक का आपको यहाँ पर फ़ाइन भरना पड़ सकता है। इसी के साथ में अगर लाल बत्ती पर, यानी कि लाल बत्ती कहीं पर जैसे कि ट्रैफिक लाइटें होती हैं, अगर वहाँ पर लाल बत्ती जल रही है और उसी के साथ में अगर आप वहाँ पर गाड़ी को निकाल कर ले जाते हैं तो ऐसे में जो कि गाड़ी के किसी भी तरीके के कोई भी सारे डॉक्यूमेंट भी सब कुछ हैं और आप हेलमेट भी लगाए हैं फिर भी, ठीक है, तो आपको यहाँ पर एक हज़ार रुपये तक का फ़ाइन भरना पड़ जाएगा। इसी के साथ में अगर आप कोई ख़तरनाक ड्राइविंग करते हैं तो आपको एक हज़ार से दो हज़ार रुपये तक का आपको भरना पड़ेगा चालान। इसी के साथ में बिना ड्राइविंग लाइसेंस के गाड़ी जो चलाते हैं, ये मैं आपको बता रहा हूँ, जिन लोगों का ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है, क्योंकि आने वाले समय में ड्राइविंग लाइसेंस की बहुत ज़्यादा वैल्यू होने वाली है और अब भी है, ठीक है। तो अगर आपका ड्राइविंग लाइसेंस नहीं बना है तो अभी बनवा लीजिएगा, वरना अगर आप बिना ड्राइविंग लाइसेंस के अगर आप गाड़ी चलाते हैं फिर किसी की भी मांग कर ले जाते हैं और ऐसे में अगर आपके आसपास किसी से बुराई हो जाती है और वो यहाँ पर लिखाया जाता है कि गाड़ी से टक्कर लग गई है, फिर आपके आसपास से वो व्यक्ति निकल जाता है और आप गाड़ी लेके जाते हैं, तो ऐसे में यह है आपको ऊपर इस तरीके से दावा कर देता है और ऐसे में यह है तो आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होगा तो आप यहाँ पर जो पाँच हज़ार रुपये का जो फ़ाइन है वो भरने से बच सकते हैं। इसी के साथ में सज़ा भी होती है। इसी के साथ में अगर आप बिना बीमा की गाड़ी चलाते हैं तो आपको दो हज़ार रुपये तक का आपको फ़ाइन भरना पड़ सकता है। इसी के साथ में पंजीकरण अगर आप नहीं कराते हैं गाड़ी का कि कई बार ऐसा होता है कि हम नई नई गाड़ी लाते हैं और उसके साथ में पंजीकरण वगैरह या फिर कुछ भी होता है तो नहीं कराते हैं, तो हमें यहाँ पर दो यानी कि पाँच हज़ार रुपये तक का हमें फ़ाइन भरना पड़ सकता है। जैसे कि अन्य पंजीकरण अगर आप नहीं कराते हैं तो आपको पाँच हज़ार रुपये तक का लग सकता है। तो अन्य में तो बहुत सारे हैं तो उनमें आ जाता है। इसी के साथ में प्रदूषण नियंत्रण प्रमाण पत्र नहीं है तो आपके पास एक हज़ार रुपये तक का आपको यहाँ पर चालान लग सकता है, ठीक है। इसी के साथ में अगर आप यहाँ पर अन्य अपराध, अब अन्य अपराध क्या हैं, जैसे कि चोरी, अगर आपकी गाड़ी चोरी तो आपको दो हज़ार से दस हज़ार तक का यहाँ पर चालान भरना पड़ सकता है। इसी के साथ में अगर आप शराब पीकर गाड़ी चला रहे हैं और आपको यहाँ पर दस हज़ार से तीन महीने तक की यानी कि कैद यानी कि सज़ा भी हो सकती है। कहने का मतलब है अगर आप शराब पीकर गाड़ी चला रहे हैं तो सीधे सीधे इसका मतलब है आपको दस हज़ार रुपये आपको जुर्माना देना होगा। इसी के साथ में तीन मंथ तक की आपको कैद हो जाएगी, जेल हो जाएगी। अन्य अपराध, अगर अन्य अपराध अगर आप कोई करते हैं तो आपको यहाँ पर उसी अपराध के आधार पर आपको यहाँ पर सज़ा दी जाएगी और उसी हिसाब से आपको चालान भरना पड़ सकता है। तो ये तो आप जान गए कि आखिर कौन-कौन से अगर हम नियमों का उल्लंघन करते हैं तो आखिर हमें कौन-कौन से यहाँ पर चालान यानी कि कितने कितने का चालान भरना पड़ सकता है। अब चलिए जान लेते हैं आखिर हम चालान अगर हमारा कट गया है तो हम उसे किस तरीके से चेक कर सकते हैं और किस तरीके से उसकी सारी डिटेल निकाल सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको video के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस तरीके से आएगा। तो आपको यहाँ पर मिल जाता है सर्च का ऑप्शन, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। जो भी गाड़ी नंबर है वो गाड़ी नंबर आप यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके बाद में सर्च कर देंगे। तो मेरी गाड़ी का नंबर ये है, ठीक है। मैं यहाँ पर सिंपली क्लिक करके यहाँ पर सर्च कर देता हूँ। तो जो गाड़ी नंबर होगा, जो डिटेल मैं आपको यहाँ पर थोड़ा छुपा दूंगा क्योंकि ये यूट्यूब के नियम के खिलाफ है। करते हैं चालान को चेक करने के लिए, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे व्यू पर, ठीक है। और मैं इसे यहाँ पर थोड़ा जूम कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर जान लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर कुछ कोड की तरह यहाँ पर जो कि नंबर और पता वगैरह लिखा हुआ है, तो इसमें यह है कि आपकी एक स्पेलिंग शो होगी, एक स्पेलिंग ऑफ होगी, ठीक है। इसी हिसाब से यहाँ पर दिया गया है, जैसे कि चालक का नेम, पिता का नेम, आयु कितनी है, ठीक है। इसी के साथ में ड्राइविंग लाइसेंस नंबर, इसी के साथ में यहाँ पर मिल जाता है घटना स्थल, ठीक है। तो घटना स्थल यानी कि कहाँ पर आपको ये पकड़ा गया है, ठीक है, चालान आपका कहाँ पर कटा है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये आपका यहाँ पर चालान कटा है, ठीक है। और उसके बाद में आपका यहाँ पर जुर्म क्या है वो आप यहाँ पर पता कर सकते हैं। जुर्म आपका है जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं वॉलेशन, आप देख सकते हैं वॉलेशन ऑफ नॉट वार्निंग, अब यानी कि हेलमेट, जो हेलमेट के ऊपर है वो यहाँ पर चालान काटा गया है, ठीक है। अब यहाँ पर कितने का चालान काटा गया है और कौन सी धारा वगैरह है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। अधिनियम, ठीक है, यानी कि 1988। और यहाँ पर जो चालान न्यूनतम राशि है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यानी कि एक हज़ार रुपये, ठीक है, यानी कि एक हज़ार रुपये आपको यहाँ पर देने होंगे, चालान भरना होगा। और आप यहाँ पर देख सकते हैं फीस, ठीक है, जो कि कंप्लीट आपको एक हज़ार रुपये यहाँ पर देने ही होंगे। नहीं, उसके बाद मैंने यहाँ पर बैक कर दिया है। बैक करने के बाद सबसे बड़ी बात आ जाती है कि आखिर हम चालान को ऑनलाइन भर सकते हैं। तो हाँ, बिल्कुल आप ऑनलाइन भर सकते हैं। यहाँ पर ही आपको देखने को मिल जाता है चालान नंबर, आपको ये देखने को मिल जाता है। इसी के साथ में आप इनकी वेबसाइट पर भी जाकर चालान को भर सकते हैं ऑनलाइन, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा तरीका है जो कि आप चालान भर सकते हैं। हालांकि चालान भरना किसी को अच्छा तो नहीं लगता है, पर अगर आप कोई गलती करते हैं तो आपको यहाँ पर चालान भरना ही होगा, ठीक है। यहाँ पर मिल जाता है पे नाउ, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पर चालान भर सकते हैं, जैसे कि चालान नंबर के माध्यम से, अपनी गाड़ी के नंबर के माध्यम से, अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो ड्राइविंग लाइसेंस के माध्यम से आप यहाँ पर भर सकते हैं। इसी के साथ में आप यहाँ पर कैप्चा कोड डालेंगे और आपको गेट डिटेल पर सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपके सामने पेमेंट वगैरह का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। इसी के साथ में अगर आप यहाँ पर कुछ छूट पाना चाहते हैं तो किस तरीके से छूट पा सकते हैं, जैसे कि जब आपका जो यहाँ पर कोड का ऑप्शन दिया गया है वर्चुअल कोड, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कोड में आपका कब जाता है चालान, तो दो मंथ के बाद आपके जो कोड में है जो आपका चालान चला जाता है, उसके बाद में आपके फिर कोड के ही माध्यम से होता है। और आपको यहाँ पर अगर आपको लग रहा है कि आपने कोई गलती नहीं की है तो आपको एक बात को यहाँ पर ये देख लेना है कि काफ़ी लोग सोचते हैं कि यार क्या हम कोर्ट कचहरी के चक्कर काटते रहेंगे, ठीक है, तो हम पे कर देते हैं, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि हाँ भाई हमने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, लोग इस तरीके के जो चालान कट रहा है तो यहाँ पर फ्रॉड हो रहा है। फ्रॉड किस तरीके का हो रहा है तो चलिए मैं आपको वो भी बता देता हूँ। जैसे कि गाड़ी आपकी खुद की घर पर खड़ी है और उसी गाड़ी के नंबर की प्लेट किसी ने बनवा ली है और उसने अपनी गाड़ी के आगे लगवा ली है, ठीक है। कोई भी उल्लंघन वो करता है और गाड़ी की जो प्लेट है वो स्कैन करते हैं ऑनलाइन वाले, ठीक है। तो जिसके भी गाड़ी का जो नंबर वगैरह होता है, ठीक है, तो उसी के हिसाब से ही उसकी गाड़ी के ऊपर चालान कट जाता है। तो अगर ऐसा आपके साथ हो रहा है तो आप बेशक यहाँ पर कोर्ट में जा सकते हैं और आपके साथ फ्रॉड हो रहा है तब, ठीक है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ video आपको अच्छी लगी होगी। video अच्छी लगी video को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके मन में फिर भी इसी प्रकार का कोई भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।